हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। सभी मित्रों को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। और सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक जो डिस्कस करना है इस वीडियो में ना, उत्तर भर्ती के ऊपर डिस्कस करना है। आपके ढेर सारे कमेंट्स थे और उन कमेंट्सों के आधार पर इस एक वीडियो से कोशिश करूंगा कि संभावित उत्तर दे सकूं और जितनी भी संभावनाएं हैं वो आपके समक्ष प्रकट कर सकूं इस एक वीडियो के माध्यम से। सबसे ज़्यादा प्रश्न आ रहा है कि सर ये ऑर्डर का क्या होगा इस भर्ती प्रक्रिया में। तो इस पार्टिकुलर भर्ती से अगर आप जुड़े हैं तो जाहिर सी बात है आपका ये प्रश्न बनना स्वाभाविक है। लेकिन अगर एक जनरल पर्सपेक्टिव से, एक समान दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो सरकार के सभी कार्यों में, सभी कामकाजों में बहुत बड़ा फ़र्क पड़ा है। और आने वाले समय में जो इकोनॉमिस्ट हैं या कह सकते हैं कि जो अर्थशास्त्री हैं, वो यहाँ तक भी कह कह दे रहे हैं इन सारी चीज़ों में कि जो क्षति हो रही है हमारे इकोनॉमिक को, हमारे अर्थशास्त्र को, या कह सकते हैं हमारे जो सरकार के कार्यकाजों में जो क्षति पहुंच रही है उसको ओवरकम करने में, उसको पूरा भरपाई उसकी करने में लगभग साल से डेढ़ साल का वक्त लगेगा उन क्रियाकलापों को पूरा मैनेज करने में। क्योंकि एक बार कोई चीज़ इफ़ेक्ट हो जाती है तो वो बहुत मुश्किल होता है। और ये देखिए, ये सारी चीज़ें जो है ना, रोज़ रोज़ वाली बात नहीं है, ये कभी दशकों में कभी एक बार होता है जो काफ़ी ज़्यादा लोगों को इफ़ेक्ट करता है, देश को इफ़ेक्ट करता है, पूरे विश्व को इफ़ेक्ट करता है। और ये महामारी ऐसा ही क्रियाकलाप कर चुकी है। अब ये इसके पीछे चाहे किसी पार्टिकुलर देश की राजनीति का कारण रहा हो, किसी पार्टिकुलर देश के बिजनेस का कारण रहा हो, वो अलग मैटर है। हमको पूरी संभावना अपने देश के प्रति, क्योंकि हमको यहीं पे देखना है और हमारा सारा क्राप अपने देश के प्रति समर्पित होना भी चाहिए, ठीक है ना। हम आ जाते हैं कुछ बातों पर आपके जो प्रश्न आए थे। तो देखिए, उनहत्तर हज़ार भर्ती नहीं वरन जितनी भी भर्तियां हैं सभी भर्तियों पर कोरोना का असर पड़ेगा, हंड्रेड एंड टेन परसेंट पड़ेगा। एक बात, ये बात समझ लीजिए। दूसरी बात कि जितनी भी भर्तियां हैं वो कम से कम छः महीने से साल भर तक आगे बढ़ेंगी। कोई आपको नहीं बताएगा, सीधी स्पष्ट बात बोल रहा हूँ, एक्सटेंशन सब में होगा, ध्यान से समझ लीजिएगा। एक भर्ती नहीं, खुले तौर पर एकदम दो टुक में बात बोल रहा हूँ। क्यों, इसके पीछे रीज़न क्या है कि सरकार सबसे पहले अपनी बैकग्राउंड को, अपने बेस को मजबूत करेगी तो ही ना कुछ और आगे क्रियाकलाप करेगी, एडवाइजरी जारी करेगी, शासनादेश जारी करेगी, तब तो कुछ होगा। अभी कम से कम अगर मैं कोरोना का ही हाल लूँ तो कम से कम दो से तीन महीने लगेंगे इस सिचुएशन को डील करने में।
स्थिति को सामान्य, सामान्यकरण स्थिति में ले आने में। तो अभी कम से कम हम इसी से दो से तीन महीने जूझेंगे, यानी कि अप्रैल, मई, जून, जुलाई आ जाएगा इसको एकदम सामान्य होने में। फिर सरकार अपने क्रियाकलाप, अपने कार्यों पर फोकस करेगी कि कहाँ कहाँ हमको क्षति हुई, कहाँ कहाँ से सारी चीज़ें एडवाइजरी जारी होगी, कैबिनेट मीटिंग होगी, ढेर सारी चीज़ें होंगी। तो लगभग एक महीने उसमें लगेंगे। फिर वहाँ से सरकार अपनी मजबूत स्थिति में आने की क्रिया। तो ये जो भर्ती प्रक्रिया है, अगर मैं एकदम स्पष्ट कहूँ तो कम से कम अभी कई महीने लगने वाले हैं, क्योंकि सिचुएशन के हिसाब से आपको सब चीज़ देखनी है। अब इम्पोर्टेंट बात क्या है, एकदम स्पष्ट बात सुन लीजिएगा, फिर आपके प्रश्नों पर मैं आऊँगा कि नौकरी आज नहीं तो कल मिलेगी ही मिलेगी, ये मिलना तय बात है। ध्यान से समझिएगा, एकदम स्पष्ट बात बोलूँगा, नौकरी आज नहीं तो कल मिलेगी ही मिलेगी। लेकिन सबसे मुख्य मुद्दा क्या होना चाहिए, सुरक्षित होना। जैसे मैं बात करता था पहले कि पचहत्तर ज़िलों में कहीं ना कहीं नौकरी हमको मिल जाए, किसी भी ज़िले में मिल जाए, वो मेन उद्देश्य होना चाहिए, न कि होम डिस्ट्रिक्ट में ही मिल जाए, आसपास के ज़िलों में मिल जाए या कहीं। तो मेन मुद्दा होना चाहिए नौकरी। मैं ही बोलता था ना, मेन मुद्दा होना चाहिए नौकरी, चाहे यहाँ मिले चाहे पचहत्तर ज़िलों में कहीं पर भी मुझे मिले। ठीक उसी प्रकार से आज देखिए, सब चीज़ें समय काल परिस्थिति के अनुसार ही डील की जाती हैं, बताई जाती हैं। तो आज का जो परिवेश अचानक से ये उभरा है, जो बैकग्राउंड बना है, उसमें मेन उद्देश्य होना चाहिए हमारा सुरक्षित रहना, हमारा और हमारे अपनों का सुरक्षित रहना, वो सबसे मेन मुद्दा होना चाहिए। ठीक है, सरकार के कई कठोर कदम हैं जिसको हमको लगता है कि बहुत कठोर हैं और ऐसा सरकार को नहीं करना चाहिए, लेकिन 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 हमारे सामने कई देशों के, तमाम देशों के दसों ऐसे देश हैं जिनके उदाहरण हमारे मस्तिष्क पटल पर घूम रहे हैं, रोज़ ब्रेकिंग न्यूज़ की तरह न्यूज़ चैनल्स पर हम देख रहे हैं। अगर उन्होंने जो अब इतना भयावह स्थिति होने के बाद वो जो क्रियाकलाप किया है, सरकार ने वही चीज़ शुरुआत के ही दौर में कर दी है, हमारे लिए, हमारे लिए कर दी है, तो क्यों ना हम उसको सही ठहराएँ, क्यों ना हम जायज़ ठहराएँ। ठीक है, हमारी मनुष्य स्वभाव है, हम घर बैठे किसी को भी कुछ कहें उलाहना दे सकते हैं, लेकिन इसका जो रिज़ल्ट आएगा ना, वो रिज़ल्ट हमारे लिए सबसे बेहतरीन होगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट है कि लॉकडाउन का हमको पालन करना है, क्योंकि सुरक्षित रहना ज़्यादा आवश्यक है। नौकरी आज नहीं, भर्ती प्रक्रिया, देखिए एक बात है, अगर आप इस भर्ती प्रक्रिया में मजबूती से बने हुए हैं तो भर्ती चाहे आज हो, चाहे आज से छः महीने बाद हो या साल भर बाद हो, एक बोल रहा हूँ, तो आपका होना तय है। इस बात को मान लीजिए, मैं शुरू से बोलता आया हूँ, इस मजबूती से आप बने हुए हैं तो जब भी भर्ती होगी तब आपका होना तय है। अब आ जाते हैं कुछ और मुद्दे पर। ऑर्डर कब तक आएगा कोई नहीं बता सकता है, नियुक्ति कब तक होगी कोई नहीं बता सकता, लेकिन एक संभावना अगर मैं जाहिर करूं तो ऑर्डर कम से कम अभी भी मैं कहूँगा कि जुलाई के बाद ही आप संभावना रखिएगा इन सारी चीज़ों पे, वो भी बहुत मुश्किल है, रेयरेस्ट ऑफ रेयर है, रेयरेस्ट ऑफ रेयर है वो केस, पहली बात। दूसरी बात, अब जब जुलाई ऑर्डर आएगा तो ऑर्डर पे फिर ये बोला जाएगा कि ऑर्डर रिलीज़ के छः महीने के अंतर्गत आपको भर्ती प्रक्रिया करनी है। अब देखिए, अब हम लोग यहाँ पे प्रश्न ये उठाएंगे कि सर ऑर्डर रिज़र्व होने के तीन महीने के अंतर्गत रिलीज़ हो जाना चाहिए। जी ज़रूरी नहीं है, इस पर एक वीडियो मैंने बनाया था, बहुत अच्छे से डिटेल वीडियो बनाया था, बहुत लोगों ने उस पर रिस्पॉन्स भी किया था, बहुत लोगों ने उसको अच्छा सराहा भी था। तो इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ऑर्डर पे प्रेशर नहीं किया जा सकता किसी जज को, जब स्थिति सामान्य रहती है तब पर भी। अभी तो इमरजेंसी जैसी स्थिति है, अब तो कुछ भी नहीं कहा जा सकता है ना। मेन प्राथमिकता होनी चाहिए लोगों की सुरक्षा, सरकार उसके लिए तत्पर है। सरकार हमसे जो बन पड़ रहा है, हम लोग पूरी तरीके से अपना योगदान, चाहे लोगों की मदद कर रहे हैं या देखिए सबसे बड़ा योगदान ज़रूरी नहीं कि आप पैसे सरकार के अकाउंट में डाल दें, लोगों को दो रोटी निकल कर आगे दे दें, कुछ दान दे दें, ज़रूरी नहीं है। सबसे बड़ा योगदान जानते हैं क्या है? आपका घर पर बैठना, अपने आप को भी सुरक्षित करना और समाज के लोगों को भी सुरक्षित करना, ये सबसे बड़ा अमूल्य योगदान है। क्योंकि जीवन से बड़ा पैसा रुपया कुछ नहीं होता है। लोग 25 करोड़ 50 करोड़ 100 करोड़ दे दें, लेकिन जाके वो टहलते रहें समाज में, कोरोना का जो प्रभाव है बढ़ाते रहे, संक्रमित करते रहें, तो ये 100 करोड़ किसी काम का नहीं है, ठीक है ना। तो आपका सबसे बड़ा क्या होगा? आपका सबसे बड़ा दान यही है कि आप घर में सुरक्षित बैठिए, लोगों को सुरक्षित रहने दीजिए और जैसा भी हो सके संदेश यही फैलाइए। वर्क फ्रॉम होम वाला क्रियाकलाप है, जैसे मैं आप तक वीडियो प्रेषित कर रहा हूँ, ज़्यादा बड़ा वीडियो बन जा रहा है, बस छोटा सा आप लोगों से बस यही संदेश देना चाहूँगा कि लॉकडाउन का बहुत ही सख्ती से पालन करिए और जो सख्ती से पालन ना करे, शासन प्रशासन तक उसको बात समझिए, उनको समझाइए, अच्छे शब्दों में समझाइए, नहीं तो शासन प्रशासन, देखिए शासन प्रशासन गंभीर क्यों है इन सारी चीज़ों को लेकर, सिर्फ हमारे और आपके लिए। उनको कौन सी पड़ी है कि इतने संक्रमित होने के बावजूद भी वो देख रहे हैं कि रोज़ उनके एक साथी को संक्रमण हो रहा है, लेकिन फिर भी वो ड्यूटी पर लगे हुए हैं। क्यों? वो चाहे तो छोड़ के चले आएँ, चाहे तो छोड़ के चले आए ना, एक महीने की या दो महीने की सैलरी क्यों हम लें, सुरक्षित हम घर पे बैठ सकते हैं, लेकिन हमारे और आपके लिए बैठ रहे हैं। तो हम लोगों को तकलीफ़ हो रही है कि शासन डंडा उठा रहा है, मार पीट रहा है, वो बता नहीं, बता तो रहे हैं सब लोग, पिछले दो महीने से लगातार न्यूज़ चैनल्स आपको बता रहे हैं, आप घर पे बैठ तो पा नहीं रहे हैं। तो ये हमारी मानसिकता को समझना पड़ेगा इस बात को। लोग चले आ रहे हैं, कई लोग बोलेंगे कि गरीब बेरोजगारों का क्या होगा। अरे गरीब बेरोजगारों का क्या होगा, एक बात, एक बात यहाँ समझ लीजिएगा, अगर कोई बेरोजगार है, फॉर एग्जांपल मैं ही हूँ, ठीक है, मैं अपने घर से निकलकर यहाँ से पाँच सौ हज़ार किलोमीटर दूर निकलकर यहाँ से मान लीजिए प्रयागराज से दिल्ली जाता हूँ और नौकरी करता हूँ, ठीक है ना। ध्यान से समझिएगा, मैं स्थिति के अनुरूप बात करूँगा, बुरा आप लोगों को लग सकता है, लेकिन एक तर्कपूर्ण बात समझने की कोशिश करिएगा। मैं अपने घर से दिल्ली की तरफ रुख करता हूँ और वहाँ पर मैं काम करता हूँ, लेकिन मैं वहाँ पर काम करता हूँ, इतना भी मैं पैसा नहीं कमा पा रहा हूँ कि दो हफ्ते या एक महीने मैं बैठ कर खा सकूँ, तो इस कमाई का क्या लाभ। हफ्ते भर भी नहीं हुए हैं, लोग दो दो दिन निकलते जा रहे हैं, वहाँ से निकलते जा रहे हैं, पलायन हो रहे हैं। वहाँ पे कई कई संभावनाएं हो सकती हैं, लेकिन राज्य सरकारें अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही हैं कि कोई किराया ना लिया जाए, सारी चीज़ों पर छूट दी जाए। हर एक एक जन समुदाय लोग निकल रहे हैं, संगठन यहाँ पे कई कार्य कर रहे हैं। हम, हमारे जैसे आप जैसे लोग अपने घरों में खाना बना बना कर लोगों तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसका लाभ उठाइए। जहाँ पर जिस स्थिति में है वहाँ पर रुकिए, ठीक है ना। तो ये कुछ प्रमुख मुद्दे हैं। बाकी अपनी तरफ से जो भी हो सके सहयोग करिए, और सबसे बड़ा सहयोग तो मैं बार बार यही बोलूँगा कि घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, सबसे बड़ा सहयोग यही होगा। आप पैसे नहीं दे रहे हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप किसी को खाना नहीं दे पा रहे हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, खुद रहिए, दूसरों को भी रहने का भागी बनाइए। तो ये कुछ प्रमुख बातें थी जो आपको बतानी थी। उम्मीद करूँगा ये बात समझ आप आ रहे होंगे। बाकी आपके जो भी व्यक्तिगत प्रश्न हों, जो भी तर्कपूर्ण बातें हों, कमेंट ज़रूर करिएगा, हम उसको कंसीडर ज़रूर करेंगे। और बस सुरक्षित रहिए और अपनों के साथ समय मिला है तो सेवा करिए माता पिता की, कुछ अपनों लोगों के साथ खिलखिलाइए, कुछ बातचीत रखिए और बस बने रहिए Rai Educational के साथ। धन्यवाद।